ओम शांति।
एक बाप के श्रेष्ठ संग में रहो तो दूसरा कोई संग प्रभाव नहीं डाल सकता। एक बाप के श्रेष्ठ संग में रहो तो दूसरा कोई संग प्रभाव नहीं डाल सकता। दूसरे संग का प्रभाव तभी पड़ता है जब एक बाप का जो संग है वो हम कम करते हैं। आपको श्रेष्ठ ते श्रेष्ठ कोई मिल जाए तो उससे नीचे कोई भी हो उसकी तरफ थोड़ा ध्यान जाता है। श्रेष्ठ बनाने वाला Baba मिला है, उसका संग श्रेष्ठ है, तो आप कैसे दूसरे किसी और संग में आकर्षित हो सकते हो? संग तो एक का ही चढ़ता है ना। तो जिस पर बाप के संग का रंग लगा हो वो बाप का संग का रंग दूसरों पे लगा सकता है, पर उस पर किसी का संग का रंग नहीं चढ़ सकता। ऐसा संग जो करे वो सदा कुसंग से बचा रहता है। इसलिए कहते हैं एक का संग करो जो श्रेष्ठ है, Baba का संग करो फिर सारी फिक्रों से फारिग हो जाओ, किसी और का संग तुम्हें प्रभावित नहीं कर सकता। कई बार कुछ ऊपर नीचे करते हैं ना, कहते हैं ना कि वो उसकी नेचर ऐसी थी ना तो उसकी नेचर का असर मुझ पर आ गया। किसी की भी नेचर का असर तुम पर आया माना तुम बाप की नेचर में नहीं हो, ना ही नेचुरल उसके संग में हो, इसीलिए दूसरे का प्रभाव तुम पर पड़ गया। पड़ ही नहीं सकता ना। जो श्रेष्ठ ते श्रेष्ठ है उसका संग करके आप खुश इतने होते हो कि आप किसी का संग करने की आपकी इच्छा ही नहीं होती है। ऑल माइटी अथॉरिटी का संग जिसने कर लिया उसको क्या पड़ी है इधर उधर जाने की। तो एक बाप के श्रेष्ठ संग में रहो तो दूसरा कोई संग प्रभाव नहीं डाल सकता, भले कहीं पे भी चले जाओ उस पर किसी और का प्रभाव नहीं आए।
ओम शांति।